आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपको प्रश्नोपनिषद के शांति पाठ के ऊपर व्याख्यान देने जा रहा हूँ। और शांति पाठ में भी यह दूसरा शांति पाठ है। इसका पहला भाग मैंने इसके पहले वीडियो में बता दिया था। अब इस शांति पाठ में ऋषि प्रार्थना कर रहे हैं, स्वस्ति न इंद्रो वृद्धस्रवः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदः, स्वस्ति नस्ताक्षर्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ओम शांति शांति शांति। अर्थात ऋषि यह कह रहे हैं कि हे प्रभु, आप इतने ऐश्वर्यवान हैं। इंद्र यहाँ परमेश्वर के लिए प्रयोग हो रहा है। कह रहे हैं कि आप परम ऐश्वर्यवान हैं और पुराने हैं, परम पुरातन हैं, तो आप परम कीर्तिमान हैं, तो आपसे हम यही प्रार्थना करते हैं कि आप हमारा कल्याण करिए। स्वस्ति मतलब कल्याण, आप हमारा कल्याण करें। फिर कह रहे हैं कि आप जो है सर्वज्ञ हैं, विश्ववेदः, पूरे विश्व को सबको जानने वाले हैं, और सर्वज्ञ के साथ साथ आप जो है पोषण भी करते हैं, हम लोग को पालते भी हैं, पोसते भी हैं, तो हम लोग के पालन करता भी हैं और आप सर्वज्ञ भी हैं, तो आप इससे हमारा कल्याण करें, हम लोगों का कल्याण आप इसके ज़रिए करें। और फिर कहते हैं, इसके बाद फिर कहते हैं कि आप सारे दुखों को, कष्टों को दूर करने वाले हैं। अरिष्ट नेमि ही, अरिष्ट कहते हैं कष्टों को, कहते हैं कि आप सारे कष्टों को दूर करने वाले हैं। तो इस तरह के आप हैं, जैसे कि गरुड़ हैं जो कि दुष्ट सर्पों को खा जाते हैं तो उस तरह से आप हैं। तो हमारे सारे जो कष्ट हैं उनका आप नाश कर दें, यही हमारी आपसे प्रार्थना है। आप हमारा ऐसे कल्याण करें। और फिर कहते हैं कि आप जो हैं बृहस्पति हैं, यानी बहुत बड़े हैं, और जब बहुत आप बड़े हैं, आपका हर चीज़ विशाल है, हृदय विशाल है, आपके कल्याणकारी शक्ति विशाल है, तो आप उन कल्याणकारी शक्तियों से आप हमारा कल्याण कर दें, हमें स्वस्ति प्रदान करें। और फिर यहाँ पर तीन ताप की बात की गई है, ओम शांति शांति शांति। ये तीनों जो ताप हैं, ये आधिदैविक, आधिभौतिक और आध्यात्मिक, ये तीनों ताप हैं। तो इन तीनों तापों से आप हमें मुक्ति दें, यानी शरीर में जो कष्ट है उससे मुक्ति दें, मन में जो कष्ट है उससे मुक्ति दें, और जो हमारे हृदय में, अंतःकरण में जो कष्ट है उनसे मुक्ति दें। इस प्रकार तीनों प्रकार के तापों से आप हमें मुक्ति दें, यही हमारी आपसे प्रार्थना है। यही इस शांति पाठ मंत्र का अर्थ हुआ। ओम। हरि।